Good morning all of you. तो अब हम स्टार्ट करते हैं nursing फाउंडेशन 2019 का बीएससी फर्स्ट ईयर का पेपर। फर्स्ट पार्ट हम लोग पहले देख चुके हैं, जो रिमेनिंग क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव से उनको देखते हैं। एक्चुअली क्वेश्चन नंबर फोर में एक क्वेश्चन और रह गया था, वो भी देख लेंगे आज। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव से। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में है राइट एनी फाइव, कोई पाँच करने हैं। तो शुरुआत करते हैं हम admission and discharge of patient से, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा पहला ए, ठीक है, फर्स्ट ए, फिफ्थ का ए, ठीक है। तो एडमिशन क्या है? It is defined as allowing a patient in the hospital for observation, investigation, treatment. मतलब इसमें लिखा है एडमिशन क्या है। एडमिशन हम ऐसे डिफाइन करेंगे कि पेशेंट का अलाउ, मतलब पेशेंट की entry in the hospital, hospital के अंदर क्यों, उसको ऑब्जर्व करने के लिए क्या बीमारी है, इन्वेस्टिगेशन करने के लिए किस वजह से वो बीमारी हुई है, ट्रीटमेंट अगर कोई बीमारी है तो उसको इलाज करने के लिए। ये इसकी परिभाषा हो गई। और छोटी सी परिभाषा क्या है, it is the entry into a hospital या ward for therapeutic diagnostic purpose. उसका इलाज करने के लिए एक प्रॉपर रूल्स और रेगुलेशन के तहत हम किसी भी इंसान को हॉस्पिटल में एंट्री देते हैं, वो एडमिशन के लिए, जो बीमार है, ग्रस्त है उसको। Purpose of admission to undergoes evaluation and treatment, जो बीमार है उसको ठीक करने के लिए एडमिशन करते हैं उसका हॉस्पिटल में। Second, to know about what is problem inside a human being, और ये भी पता करते हैं डायग्नोसिस करके कि उस ह्यूमन बीइंग को क्या प्रॉब्लम है जब उसका एडमिशन हॉस्पिटल में होता है तब। तीसरा, ट्रीटमेंट ऑफ डिसीज़, जो बीमारी है उस इंसान को उसका ट्रीटमेंट करते हैं। ये तो पर्पज़ हो गए। अब टाइप्स ऑफ एडमिशन, कौन कौन किस टाइप से कैसे कैसे एडमिशन होते हैं हॉस्पिटल में। तो there are two types of admission, फिलहाल दो तरीके से होते हैं। पहला emergency, in this patient are admitted in difficult emergency condition require treatment. इसमें इमरजेंसी जैसा नाम है वैसा काम है। कोई पेशेंट भयंकर डिफ़िकल्टी से जूझ रहा है या फिर एक्सीडेंट हो गया है जिस जो दस पंद्रह मिनट में हो सकता है वो डेथ हो जाए, उसको बचाने के लिए हम इमरजेंसी में हॉस्पिटल में एडमिशन लेते हैं उसका, जिससे उसका जल्दी से जल्द ट्रीटमेंट हो और आसानी से उसकी जान बच जाए। एग्जाम्पल में patient with R I, R I A, burn, cardiac attack, इनमें इमरजेंसी में हम किसी भी पेशेंट को अंदर ले लेते हैं। रूटीन, पहला रू-, दूसरा रूटीन है, रूटीन बेसिस पे patient admitted for investigation diagnostic, मतलब इन्वेस्टिगेशन करने के लिए कि ये बीमार क्यों है, उसका सर्जिकल ट्रीटमेंट हो सकता है। और डेली रूटीन पे उसका हम एक कार्ड बना देते हैं जिसकी वजह से वो डेली अपना चेकअप के लिए आता है, आज कैसी बॉडी है, आज क्या है, आज क्या हुआ, क्या प्रॉब्लम आ रही है, उस हिसाब से उसका ट्रीटमेंट करते हैं। और, और देखते हैं फिर उसके बाद इसमें ओपीडी आता है। OPD out patient department, IPD in patient department. OPD में क्या होता है कि जो पेशेंट आता है, पेशेंट अटेंडर के साथ आता है, तो वो क्या डॉक्टरों को, फिजिशियन को बाहर से दिखा के नॉर्मली फिजिकली देख के पूछ पाछ के उसको दवा देने के लिए भेज देता है, पर अंदर एडमिट नहीं करता। आईपीडी क्या है? इनसाइड पेशेंट डिपार्टमेंट, ठीक। इसमें क्या होता है कि जो पेशेंट है वो अंदर हॉस्पिटल के आता है, अपना कार्ड दिखाता है और उसे प्रॉब्लम्स है तो वो भर्ती के लिए अंदर हो जाता है। ये दो तरीके से होती है आईपीडी ओपीडी। अब नेक्स्ट है roles and responsibility of nurse. Nurse की क्या क्या रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है एडमिशन के समय। पहला, meeting immediate need of person, जो पेशेंट आया है इमीडिएटली उसको देखें और एक जगह बैठा लें। इंट्रोड्यूस ओरिएंटेशन टू हॉस्पिटल, और उसका इंट्रोडक्शन लें और पूरे हॉस्पिटल में जो अटेंडर है उसको बताएँ कि ये ऐसे ये वॉशरूम है, ये यहाँ पे ये ऐसे ये यहाँ ट्रीटमेंट मिलेगा, कोई समस्या होती तो वहाँ बताएँ, और ज़्यादा दिक्कत होती है डॉक्टर साहब आते हैं उनको शाम को बताएँ। इस तरीके से उसे बताया जाएगा। Baseline assessment by observation, physical examination of history taking, बाकायदा नर्स का काम है तीनों टाइम उसकी ऑब्जर्व करना, उसको physicalexamination करना और हिस्ट्री लेना, क्या तबीयत कैसी क्या है, क्या दिक्कत आ रही है, आराम मिला नहीं मिला, ऐसा कुछ। केयर द पेशेंट बिलोंगिंग, उस पेशेंट केयर करना है और रिकॉर्ड बाकायदा लिखते रहना है, रिकॉर्ड कीपिंग, जिसकी वजह से अगर फ्यूचर में कोई दिक्कत आती है तो हमारे पास रिकॉर्ड है जिससे आगे हम आसानी से जवाब दे सकें और कोई समस्या ना हो। ठीक है। अब discharge क्या होता है? It means to relieving a patient from hospital, मतलब पेशेंट को हॉस्पिटल से छोड़ देना। एक प्रॉपर रूल्स और रेगुलेशन इथिक्स के हिसाब से पेशेंट को हॉस्पिटल से बाहर कर देना, ठीक, उसके अटेंडर के साथ में अकेले भी नहीं। और health care agency to be home, और अगर कोई पेशेंट है जो घर पे इलाज करवाना चाहता है तो प्रॉपर उसके अटेंडर के साथ में उसको बता के कि आप इसको ले जाएँ और होम पे इसकी आ, क्या कहते हैं सेवा करें, बाकायदा रिकॉर्डिंग रिकॉर्ड लिख के साइन करवा के तब ही किसी के हाथ में दें, वरना उसे discharge नहीं माना जाएगा। अगर अगर पेशेंट कुछ होता है तो आप फंस जाएँगे। टाइप्स ऑफ discharge देखते हैं। क्या? Plan discharge, patient complete the initial actual management in the hospital and now he or she need to under direct supervision of the hospital. Plan discharge बाकायदा जैसे पेशेंट का ट्रीटमेंट हो गया है, सब कुछ ठीक है, अब उसको अटेंडर जो है उसको लिखवाइए कि इस तरीके से अब हम इनको ले जा रहे हैं, अगर अब कोई समस्या आती है तो उसमें हम जिम्मेदार नहीं रहेंगे, अब आप लोग अपने हिसाब से देखिए। इस तरीके से प्लान discharge रिकॉर्ड एक एक चीज़ विद साइन से उनको विदा दे देते हैं। डामा एंड लामा, तो लामा क्या है? लीव अगेंस्ट मेडिकल एडवाइस, बिना मेडिकल एडवाइस के दिए हुए दिए हुए पेशेंट चला जाए या अटेंडर उसको ले जाए तो इसको बोलते हैं लामा। Transfer, कुछ कारण की वजह से हॉस्पिटल में क्या होता है, वो चीज़ अवेलेबल नहीं होती है जो पेशेंट को चाहिए। तो इस चक्कर में हमें क्या करना पड़ता है, कभी एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में या एक वार्ड से दूसरे डिपार्ट वार्ड में हमें एक्सचेंज करना पड़ता है पेशेंट का। तो उसके लिए ट्रांसफ़र रिकॉर्ड एक अलग रहता है, वो फॉर्म को फिल करेंगे और उसको आगे भेजेंगे। उसके बाद नेक्स्ट वही हॉस्पिटल में या फिर उसमें जो भी है कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट प्रॉब्लम्स की वजह से। Abscond, without permission patient go from hospital. Abscond का मतलब रहता है कि थोड़ी सी लापरवाही होने के चक्कर में, मान लो कोई नर्स है, स्टाफ नर्स है, वो थोड़ी बिजी हो गई किसी वक्त पेशेंट का इलाज करने में या फिर उसका ट्रीटमेंट करने में, तब तक क्या हुआ, कोई पेशेंट गायब हो गया। उस कंडीशन में उसका अलग फॉर्म बनता है एब्सकॉन्ड नाम का, तो वो वहाँ से discharge ले चुका है। रेफर मैनेजमेंट ने उसको अदर हॉस्पिटल में रेफर कर दिया फॉर बेटर ऑब्जर्वेशन के लिए। स्टेप ऑफ डिस्चार्जिंग, क्या क्या स्टेप हो सकते हैं। Make sure these are written in discharge order, वही ऑर्डर में लिखा होना चाहिए। If no discharge order has been written against medical advice, form sign by patient. और ये याद रखें पेशेंट द्वारा अटेंडर द्वारा हम साइन ले लें कि ये हमारे हॉस्पिटल से अब चले जाएंगे या जा चुके हैं। नोटिफाई द फैमिली, और उस पर्सन के साथ जो भी आया उसको बताएं कि आप अपने पेशेंट को ले जाइए अपने घर पे, अब हॉस्पिटल से इनका ट्रांसफ़र हो रहा है। Check the see the account office, और जो पूरा अकाउंट ऑफिस देखें बाकायदा कि कोई भी उनका ऑब्जेक्शन ना हो या कोई भी पैसा ऐसा ना हो। Checking clothing valuable list made on admission according to policy, जो हॉस्पिटल पॉलिसी रहती है उस हिसाब से जो उसको क्लॉथ लिए गए हैं, दिए गए हैं, वो बाकायदा आप चेक करें और उनसे रिटर्न ले लें। Transfer the patient belonging via wheelchair और स्ट्रेचर, और जो पेशेंट है उसको जिस तरीके से जैसी सहायता हो सके व्हीलचेयर प्रोवाइड करवाएं, स्ट्रेचर प्रोवाइड कराएं, जिससे वो आसानी से बाहर तक जा सके, जा सके और अपने घर पे जाए। रिकॉर्ड इंटायर discharge प्रोसीजर, और जिस पूरा स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक जो कुछ भी हुआ है उसको एक कागज़ पे जो हॉस्पिटल द्वारा दिया जाता है उस पर रिकॉर्ड करें। Discharge planning, when planning for the patient discharge to home as to another unit the nurse responsibility similar वही जिस तरीके से वहाँ था वैसे यहाँ पे है। Planning for continuity of care, वो पूरी प्लानिंग बताएं अटेंडर को कैसे इसकी केयर करनी घर पे। पेशेंट टीचिंग को उसको थोड़ा उसको बताएं कि अपनी हाइजीन रखो जिससे समस्या ना हो। फाइनल असेसमेंट बताओ किस तरीके से क्या ट्रीटमेंट लेना है, इस तरीके से पूरा अपना उसको बता के भेजते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट है मेथड ऑफ physicalexamination, ठीक है, इसको देखते हैं, physicalexamination मेथड को देखते हैं। ठीक, फिजिकल असेसमेंट या फिर physical examination. It is the systematic collection of objective information that is directly observed और इलिसिटेड थ्रू एग्जामिनेशन टेक्निक। मतलब क्या है, ये एक सिस्टमेटिक कलेक्शन है किसका, इंफॉर्मेशन का, जिससे हम किसी इंसान को डायरेक्टली ऑब्जर्व कर सकते हैं कि इसके अंदर क्या कमी है और क्या हो सकता है। पर्पस क्यों करते हैं ये examination? To understand the physical mental wellbeing of the client. जो पेशेंट है वो फिजिकली कैसा है और मेंटली कैसा है, जिससे हम आसानी से बीमारी का पता लगा सकें कि उसे समस्या क्या है। और to determine the cause and extent of disease, और किस कारण की वजह से बीमार रह रहा है और क्या समस्या आ रही है उस बीमारी का हम इन एग्जामिनेशन द्वारा पता कर सकें। ठीक है। To understand any change in the condition of disease, any condition of disease and improvement for regression it, वही पता करने के लिए कि कौन सी बीमारी में इसे क्या समस्या आ रही है और क्यों आ रही है, वो सब पता करने के लिए। To determine the nature of treatment और nursing care needed for a client, और अगर उसको बीमारी का पता चल जाएगा तो हम प्रॉपर वे से उसका ट्रीटमेंट कर सकें। To contribute the medical research, और कोई अगर नई बीमारी है, नई कुछ डिसीज निकलती है तो उसको हम आगे मेडिकल रिसर्च के लिए भी भेज सकते हैं, ये भी हम पता कर सकते हैं। To to find out whether the person is medically fit or not for a particular task, और ये पता कर सकते हैं कि जो हम उसका सिटी स्कैन या फिर एक्सरे करने वाले हैं तो वो पार्टिकुलर फिट उस चीज़ के लिए है या नहीं है। अब कौन कौन सी टेक्निक है जिससे हम physicalexamination कर सकते हैं, तो मेनली फोर बेसिक टेक्निक है वो हम देखते हैं। पहली है इंस्पेक्शन, सेंस ऑफ स्मेल और सेंस ऑफ हियरिंग, मतलब स्मेल से और हियरिंग से हम इस टेक्निक को इस्तेमाल करते हैं physicalexamination के लिए। चलो देखते हैं। It is the it is the systematic visual examination of the patient. It also used by sense of smell to detect odour, sense of hearing of detect of sound. It involve observation by colour, shape, size, position of movement. इसमें क्या करते हैं हम उसके स्मेल से, मान लो कभी-कभी क्या होता है किसी को इंटरनल प्रॉब्लम होती है तो कभी-कभी एन ए सी एल ज़्यादा बाहर निकल आता है, तो स्मेल से पता कर सकते हैं इसके अंदर कोई एसिडिक सब्सटेंस बन रहा है जिसकी वजह से समस्या हो रही है। ठीक है। और ये देखिए जैसे, और ये इंस्पेक्शन से हम कलर का पता लगा सकते हैं, शेप का पता लगा सकते हैं, साइज का, पोजीशन का, मूवमेंट का, कि कौन कौन सी चीज़ कैसी कैसी हो रही है या नहीं हो रही है। एग्जाम्पल में समझते हैं। General inspection of the patient focus overall appearance of the health and illness. Mainly हम दो चीज़ों पर फोकस करते हैं इस टेक्निक द्वारा, किस किस पे, हेल्थ पे और इलनेस पे। ठीक है। डिस्ट्रेस, फेशियल एक्सप्रेशन, उसका चेहरा कैसा है, मूड कैसा है, बॉडी साइज कैसी है, पर्सनल हाइजीन करता है या नहीं करता है, इन चीज़ों का पता चलता है इंस्पेक्शन द्वारा।
नेक्स्ट पाल्पेशन, टच से पता करते हैं बॉडी ऑर्गन को। कभी कभी नहीं कुछ लोग क्या करते हैं, पेट पे हाथ फेरते हैं, गुड़ू गुड़ू होती है नहीं होती है, तो उस हिसाब से भी हमें पता लग सकता है कि हाँ इसके स्टोमक में कोई दिक्कत है, या फिर कोई ऑर्गन इधर से उधर होने की वजह से, साइज कम ज़्यादा होने की वजह से भी हम कुछ बीमारियों का पता लगा सकते हैं। इसे पढ़ते हैं, चलो। It is used of the hands by fingering to gather information by touch. वही चीज़ हाथ का इस्तेमाल करके, फिंगर का इस्तेमाल करके हम टच से भी कुछ चीज़ें बता सकते हैं। It is the assessment technique, ये एक एग्जामिनेशन टेक्निक है which use sense of touch, जो हमारे सेंस यानी मतलब सेंस ऑर्गन है वो हेल्प करते हैं। It is the feeling of the body और a part which hand to note the size and position of the organ. वही ना क्या करते हैं मेनली हम ऑर्गन का साइज लार्ज हुआ या स्मॉल हुआ या पोजीशन कैसी है, इधर से उधर तो नहीं हो गई, पाल पाल्पेशन से हम ये पता करते हैं। परक्यूशन से देखते हैं। It is the examination by tapping the finger on the body to determine the condition of the internal organ by the sound. ये क्या करते हैं हम साउंड, जैसे हम अपने फिंगर से किसी जगह पे जहाँ इंटरनल ऑर्गन है वहाँ पे टच करेंगे तो हमको वहाँ साउंड आती है। जैसे इट इज़ प्रोड्यूस पांच कैरेक्टरिस्टिक टेक्निक, ये इसे पांच टेक्निक प्रोड्यूस करता है। कौन कौन सी? टिम्पेनिक, एक पेट लाउड और हाई पिच, वही हाइप्रोसोनेट, लंग्स जब दिक्कत दे जाते हैं तो कुछ अजीब सी वो आवाज़ें आती हैं। Resonate, normal lungs, dull liver, flat bone और मसल। ये पांच टर्म है जो हम परक्यूजन में इस्तेमाल करते हैं एग्जामिनेशन के लिए। Auscultation, it is the process of listening to sound that are generated to the within the body by stethoscope usually done. Auscultation क्या है? ये हम दिल की धड़कनों को सुनते हैं, मेनली जो हमारे बॉडी से निकलती हैं उनको। वही लिखा है जैसे heart beat, blood vessel are auscultated for circulation of blood, जो किससे सुनते हैं हम? स्टेथोस्कोप से, या फिर बाल साउंड सुनते हैं पेट में जो उड़ उड़ आती है उससे, कुछ इंस्ट्रूमेंट आता है उससे। ठीक है, डी देखते हैं। तो फोर कैरेक्टरिस्टिक कौन कौन से बताते हैं ऑस्कुलेशन में? Pitch, raising from high to low stethoscope द्वारा, लाउडनेस सॉफ्ट है लाउड है, क्वालिटी गर्गलिंग के बाद आ रही नहीं आ रही, ड्यूरेशन कम ज़्यादा मीडियम वो। Last manipulation. Manipulation it is the moving of a part of the body to note its flexibility, limitation of movement of this by method. Manipulation क्या है? कभी हाथ पैर में क्या होता है कि कुछ प्रॉब्लम्स हो जाती है जिसकी वजह से हमारे जो कोहनी हुई या एल्बो हुई या फिर ये क्या कहते हैं नी हुई, ये मूवमेंट नहीं कर पाते हैं तो इंसान चल नहीं पाता। तो कभी-कभी इनके साउंड से भी पता चलता है। कुछ डॉक्टर लोग नहीं वो छोटा सा इंस्ट्रूमेंट लेके पैर में पता करते हैं वाइब्रेट हो रहा नहीं हो रहा है, तो उस चक्कर में भी कुछ चीज़ें हम लोग पता कर लेते हैं, तो उस प्रक्रिया को हम मैनिपुलेशन कहते हैं।
अब देखो general examination of head to toe, तो वही नरिशमेंट, स्किन का कलर, बॉडी फ्लूइड कैसा है उसका, वो सब। मेंटल स्टेटस, कॉन्शियसनेस है, दिखने में कैसा है, पोस्चर क्या है, मूवमेंट क्या है, हाइट और वेट क्या है, स्किन कंडीशन क्या है। हेड और फेस में क्या देखते हैं, शेप और स्काल्प देखते हैं, आँखें देखते हैं, आँखों का कलर कैसा है उसका, आँखों का कलर कैसा है उसका, आईलिड कैसी है, आईबॉल कैसी है, कॉर्निया कैसा है, लेंस कैसा है, आई मसल चल रही नहीं चल रही, ये सब। ईयर में एक्सटर्नल लोब देखेंगे, टिम्पेनिक मेम्ब्रेन और हियरिंग सुन पा रहा है नहीं सुन पा रहा है, ये सब। माउथ फेरिंग्स में लिप्स का देखेंगे, स्वेल तो नहीं है, रेड है कि इस तरीके से है। ऑर्डर में देखेंगे स्मेल कैसी आ रही है, टीथ देखेंगे बीमारी है या नहीं है, म्यूकस मेम्ब्रेन्स, गम्स में, टंग्स, थ्रोट, फैनेक्स। इस तरीके से नेक में थायराइड ग्लैंड देखेंगे, सूजन तो नहीं है, चेस्ट देखेंगे, थोरेक्स, हार्ट बीट सुनेंगे, उसकी ब्रीच देखेंगे। एब्डोमिनल में पाल्पेशन, परक्यूशन, एस्कुलेशन से देखेंगे वो आवाज़ आ रही है नहीं आ रही है। उसके बाद हाथ पैर में, हाथ पैर में देखते हैं एक्सट्रीमिटीज़ में movement of joints, fingers, ankle, E T C. Back में देखेंगे वही घुमा फिरा के। फिर जेनेटिकल रेक्टम में देखेंगे कि यूरिन इन्फेक्शन तो नहीं है, इनलार्जमेंट नहीं होगा प्रोस्टेट ग्लैंड का, या एच आई वी तरीके कोई बीमारी नहीं है। फिर लास्ट में न्यूरोलॉजिकल टेस्ट देखते हैं कोऑर्डिनेशन टेस्ट के द्वारा और इक्विलिब्रियम टेस्ट के द्वारा। अब इसमें रोल ऑफ नर्स क्या है, तो prepare role of nurse physical examination में क्या क्या इसका नर्स का रोल रहता है। प्रिपरेशन ऑफ एनवायरनमेंट, जो वहाँ का एरिया है उसको एक प्रिपेयर करना है, प्राइवेसी मेंटेन रखनी है, कोई और ना देख पाए, क्योंकि हर एक प्राइवेसी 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 होती है। कंफर्टेबल बेड चाहिए, एग्जामिनेशन टेबल चाहिए, जिस तरीके से हम इलाज करेंगे उस तरीके से वो इंस्ट्रूमेंट और वो चीज़ें वहाँ अवेलेबल होनी चाहिए। वही प्रिपरेशन ऑफ इक्विपमेंट। बाकी ये कुछ आर्टिकल है जो हम लोग देखते हैं कि किस किस से कैसे क्या चीज़ करते हैं, वो अपना आप लोग देख लेना। स्पैन मीटर सबको पता है, to measure BP, stethoscope to listen body sound, foot scope to listen filter heart rate. तो इस तरीके से आप लोग देख लेना कि कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट या आर्टिकल्स एग्जामिनेशन पर्पज से यूज़ होते हैं। नेक्स्ट है third question C, health care team क्या है। A team means a set of specially prepared person working together for a common goal. एक डिसीज़ को ठीक करने के लिए, एक गोल करने के लिए एक टीम बनाई जाती है जो उस इंसान पे लगी रहती है जिसकी वजह से उसकी डिसीज़ सही हो जाए, ट्रीटमेंट कर करके वो अच्छा हो जाए। तो एक टीम एक साथ मिलके हेल्थ को ठीक करने की जो प्रक्रिया है वो healthcareteam है। हेल्थ टीम क्या करती है? This team consist of particular group of health care professional provide total care of client. तो वही जो पेशेंट है उसकी टोटल केयर करती है, चाहे ऑब्जर्वेशन हो, ट्रीटमेंट हो, या फिर उसका कोई डिसीज डायग्नोसिस हो, और उसको ठीक करने के लिए पूरी कोशिश करती है हमारी टीम, जो हेल्थ के लिए मेनली काम आती है। कौन कौन है इसमें मेंबर healthcareteam के? फिजिशियन एमडी होगा, असिस्टेंट फिजिशियन होगा जो तैयारी कर रहा होगा, फार्मासिस्ट होंगे ड्रग्स वाले, डाइटिशियन डाइट के बारे में बताएगा, सोशल वर्कर होंगे वहाँ पे, और नर्स होंगी। ये लोग हमारे healthcareteam के मेंबर हैं। आप चाहें तो इनके बारे में भी और लिख सकते हैं।
ठीक है, healthcareteam सिंपली देखते हैं आप। Team in health care can simply explain as a group of health professional having their own specific work together to diagnose treatment of view of wellbeing getting enhance. वही कहना चाह रहा है, जो हमारी health care team है वो एक ग्रुप है, किन लोगों का, प्रोफेशनल का, जिसमें क्या बताया जाता है कि वो अपने जो उन्होंने पढ़ाई लिखाई की है वो उसका यूज़ करके एक इंसान का डायग्नोसिस निकाल के उस बीमारी का ट्रीटमेंट करके उसको अच्छा बना सके, ये कार्य रहता है। They get their goal by unusing their skill, unusing their skill high coordinate में वही एक ही चीज़ बात वही कहना चाहता है, जो उन्होंने स्किल गेन की है पढ़ाई करके, वो अपना स्किल यूज़ करके उस इंसान को बीमारी बताए और ठीक करे, वही चीज़ यहाँ लिखा है। डू यू नो एजेंसी कौन कौन सी होती है, तो पब्लिक एजेंसी हॉस्पिटल आ जाएंगे, rural hospital, specialist hospital, district hospital, teaching hospital, ठीक, ये आ जाएंगे। Health insurance scheme, employ state insurance और सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम, ये स्कीम होती है जिसकी वजह से अगर इंसान कभी मर जाता है तो उसको ये लोग ट्रीटमेंट प्रोवाइड करवाते हैं फ्री, या फिर उनके घर वालों को पैसा देते हैं। प्राइवेट एजेंसी पाते हैं, private hospital, polyclinic, nurse home, general practitioner clinic, ये प्राइवेट एजेंसी होंगी जहाँ लोगों का ख्याल किया जाता है, उनका ट्रीटमेंट होता है, उनको ठीक करने की कोशिश की जाती है, उनको बीमारी बताई जाती है। इंडिजीनियस सिस्टम, आयुर्वेदिक, सिद्धा, यूनानी, होम्योपैथी, अनरजिस्टर्ड क्या प्रैक्टिस प्रैक्टिशनर जो प्रैक्टिस करने वाले थे वो। वॉलंटियर हेल्थ एजेंसी में डब्ल्यू एच ओ है, यूनिसेफ है, नेशनल हेल्थ प्रोग्राम है, जो पूरे हम लोगों को मिलके हम लोगों की सहायता करती है। अगर कोई बीमारी आती है तो उनको ठीक करने की कोशिश करती है और लोगों को अच्छा रखती है, वेलबींग बनाती है। नेक्स्ट फोर्थ है, फोर्थ है हमारा nurse patient helping relationship. Nurse patient का रिलेशनशिप कैसा होता है, डेफिनेशन देखते हैं। A therapeutic nurse patient relationship is define as the healing relationship, एक दूसरों को ठीक करने का रिलेशनशिप है, that are based on mental trust and respect. ये क्या है, एक म्यूचुअली एक दूसरे पर ट्रस्ट करने के लिए, एक दूसरे को रेस्पेक्ट करके, एक दूसरे विश्वास दिखा के उसको ठीक करना। मतलब अगर कोई पेशेंट है और नर्स है, तो पेशेंट और नर्स के बीच में ऐसा व्यवहार होना चाहिए कि उस व्यवहार को देख के ही पेशेंट की आधी समस्या खत्म हो जाए, वो हर चीज़ उससे शेयर कर सके। अगर शेयर नहीं करेगी तो वो पेशेंट अपनी बात को नहीं रख पाएगा और, और बीमारी हो जाएगा मेंटल से। Component of health relationship, helping relationship, trust, respect, empathy, interest, ये चार चीज़ ऐसी हैं जो एक नर्स के अंदर होनी चाहिए जिसकी वजह से पेशेंट ठीक हो सके। तो ट्रस्ट और रेस्पेक्ट तो आप लोग लिख ही लेंगे।
Empathy, empathy is ability of the nurse to presence of meaning of feeling that client be communicate that understand by client. मतलब एम्पैथी क्या होता है कि जो उसका दिमाग है पेशेंट का वो पढ़ सके, कौन, नर्स, जिसकी वजह से वो उसको पढ़ सके और अच्छे से ट्रीटमेंट कर सके। पेशेंट उस नर्स का साथ दे, नर्स पेशेंट का साथ दे, अपनी चीज़ों को फीलिंग करके आधी बीमारी इसी से ठीक हो जाती है। इंटरेस्ट, नर्स पेशेंट के ऊपर इंटरेस्ट दिखाए, कंफर्टेबल फील कराए, उसको जो समस्या हो उस पर फोकस करे और प्रॉपर मात्रा में बिना किसी भेदभाव के उसकी सेवा करे। Phase of pre interaction phase, orientation phase और वर्किंग फेस, ये तीन फेस होते हैं। पहला प्री इंटरेक्शन, इसमें क्या नर्स जब पेशेंट पहली बार आता है तो एक दूसरे को समझे बिना किसी भेदभाव के। ओरिएंटेशन, उसको नर्स को, जो नर्स है वो पेशेंट को एक चीज़ बताए, ये चीज़ यहाँ है, वो चीज़ वहाँ है, पेशाब लगे तो यहाँ जाना, ये करना हो वहाँ करना, ये बीमारी हो तो वहाँ बता। और लास्ट में एक तीनों तरीके से O D B D T D उसका प्रॉपर वे में इलाज करें। फिर लास्ट में टर्मिनेशन फेज, जब उसका बीमारी ठीक हो जाए तो एक आसानी से पेशेंट को वो विदा करें। बाकी डायमेंशन आप लोग देख लेना कौन कौन से होते हैं डायमेंशन इसमें, वही ट्रस्ट, एम्पैथी एंड सिंपैथी, ये सब। Write short note on route on administration, किस तरीके से हम इलाज करेंगे वो। पहला ओरल रूट, यानी माउथ से टैबलेट देंगे, सिरप देंगे, कैप्सूल देंगे, पहला रूट ये हो गया। दूसरा पेरेंट्रियल रूट, निडल द्वारा, इंजेक्टिंग द्वारा दवाइयाँ लगाएंगे उनको टिश्यू में। तीसरा topical administration, skin, mucous membrane primarily to get local effect, इनमें इस्तेमाल करेंगे। इनहेलेशन, जब पेशेंट कुछ नहीं कर पाता है तो नोज़ द्वारा उसको हम इनहेलेशन देंगे, जिसकी वजह से डायरेक्ट ड्रग्स हमारे लंग्स में या फिर बॉडी में जा सकें और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को ठीक कर सकें। पांच राइट्स ऐसे ऐसे हैं जो ड्रग देने के लिए काम आते हैं। Right medication, right dose, right patient, right time, right route. मतलब प्रॉपर दवा, प्रॉपर डोज, उसी पेशेंट पे उसी समय जो रूट दिया गया उस, तो एक सेफ तरीके से हम ड्रग दे सकते हैं। और क्या क्या याद रखना है इसमें, रीड ड्रग लेबल केयरफुली, जो ड्रग का लेबल है उसको केयरफुली पढ़ें, उसमें देखें कोई दूसरी दवा तो नहीं है। चेक पांच और राइट्स तरीके से, और प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन ऑफ ड्रग और जो दे रहे हैं उनको बाकायदा हम एक पेज पे नोटिस करें। फॉर्म ऑफ मेडिकेशन, कौन कौन सी दवा होती है, tablet, capsule, lotion, paste, solution, syrup, ointment, tincture, ये सब दवाएं होती हैं। Last medication error, any event that cause or lead to client receiving appropriate failing और टू रिसीव अप्रोप्रिएट मेडिसिन थेरेपी। मतलब वही कि दवा देते समय कोई समस्या अगर आ रही है या फिर आएगी तो तुरंत पेशेंट को दिक्कत हो सकती है, क्लाइंट को, इसीलिए हम ध्यान से उसको नर्स द्वारा ही हम पेशेंट को दिलवाएं।
Component of medication order, client पूरा नाम होना चाहिए, उसकी date, medication name, dose of medicine, route administration, time and frequency, signature of physician. ये चार चीज़ें एक कागज़ पे जो हॉस्पिटल द्वारा दिया गया है, जिसे पर्ची कहते हैं, वो रिकॉर्ड के लिए ये चीज़ मेंटेन होनी चाहिए। क्या क्या होना चाहिए जिसमें दवाइयाँ रहें, medicine tray, medication cup, water juice या फिर मेडिसिन क्रशर। ये चीज़ वहाँ अवेलेबल अवेलेबल होनी चाहिए जिससे कि कोई भी चीज़ पेशेंट को दिक्कत ना दे। Thank you class. बाकी अब दूसरे पेपर के साथ में हम लोग फिर मिलते हैं।